So welcome to CMICS। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 27 मई का FLT। इसमें पहला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से, निम्न में से कौन सा, कौन मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर रहे हैं। देखिए इसका सही आंसर होगा वी एस संपत। जो वी एस संपत हैं इनमें से ये 2012 से 15 के बीच में हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे थे, तो सही आंसर इसका हो जाएगा वी एस संपत। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है। देखिए अगर हम मताधिकार की बात करें तो ये आपका संवैधानिक अधिकार है। संवैधानिक अधिकार इसलिए भी है क्योंकि आर्टिकल 326 आपको बोलता है कि आपको सबको यूनिवर्सल वोटिंग राइट मिलता है, ठीक है। ये कौ-, ये फंडामेंटल राइट नहीं है क्योंकि पार्ट 3 में नहीं दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन की। ये कौन सा राइट होगा? ये कॉन्स्टिट्यूशनल होगा क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में इसका उल्लेख है इन द आर्टिकल 326। सो सही आंसर हो जाएगा ये संवैधानिक अधिकार है। तो करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी ऑप्शन नंबर ए। Then NITI Aayog के बारे में कौन सा कथन सही है? अब यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं अबाउट द नीति आयोग, इसको हमें देखना है कि ये नीति आयोग के बारे में कौन सा सही है और कौन सा गलत है। अगर मैं बात करूँ, अब देखो इसमें क्या क्या दिया गया है। हम अब देखो ऐसे क्वेश्चंस में हमें इनमें एलिमिनेट करना सीखना होगा। पहला इन्होंने बोला नीति आयोग का गठन 25 जनवरी 2016 को किया गया था, ये गलत है क्योंकि ये 2015 में गठित किया गया है। दूसरा, नीति आयोग वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के आता है, नहीं, इसके अंतर्गत भी नहीं आता है। तीसरा उन्होंने बोला नीति आयोग का पूरा नाम national institute for transforming innovation है, नहीं, ट्रांसफॉर्मिंग इनोवेशन नहीं, ये इनोवेशन की जगह इंडिया वर्ड है। इसका मतलब है जो उन्होंने फुल फॉर्म दिया ये भी गलत है, तो ये भी गलत हो जाता है। तो ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर 4 इसका सही, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही आंसर होगा। इसका मतलब है कि हमारा सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे एक थिंक टैंक, और वैसे भी एक थिंक टैंक के रूप में ही काम करता है ये, ठीक है। तो correct answer would be option number D. Then moving on, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को किससे अनुदान मिला है? देखो अगर हम इसके राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की बात करें तो जो ग्रांट्स की बात होती है जनरली हमें रिसीव होते हैं फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट। इनको जो ग्रांट्स मिलते हैं केंद्र सरकार द्वारा मिलते हैं, ठीक है। रिमेंबर यहाँ ग्रांट्स की बात हो रही है, फंड्स की बात हो रही है, तो केंद्र सरकार देती है राष्ट्रीय आयोग को। नेक्स्ट है, मानवाधिकार अधिनियम 1993 में कितने अध्यायों और धाराओं में विभक्त है? पहले ये हमें सेपरेटली एक्ट भी हुआ करता था पूरा पढ़ने के लिए, बाद में इन एक्ट को हटा दिया गया है। अब इसमें एक्ट में अगर हम बात करें तो देखिए इसमें 8 अध्याय हैं और 43 धाराएं हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देन अगला जो उन्होंने बोला है, उन्होंने पूछा आपसे राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान प्रमुख कौन है? राष्ट्रीय महिला आयोग की जो वर्तमान चीफ हैं, जो करंट चीफ हैं, that is the Rekha Sharma. Rekha Sharma के बारे में हमको पता होना चाहिए, इनका जो टेन्योर था 2018 से स्टार्ट हुआ था 21 तक। अब 21 से लेकर 24 तक इनका टेन्योर और बढ़ा दिया गया। ये करंट की न्यूज भी है तो ये अभी आपको पता होना चाहिए, 21 से 24 तक इनका जो कार्यकाल है इसको बढ़ा दिया गया है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा option number A. Then moving on, राष्ट्रीय, इसका अगला जो क्वेश्चन है, in which year was the national commission for the protection of the child rights was established. ये सीधा सीधा आपको कमीशन दिया गया और इसका जो ईयर है that you should know. इसका सही आंसर वैसे हो जाता है option number B, that is the 5 March 2007। Then moving on, किस संविधान संशोधन के द्वारा अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए एक आयोग की स्थापना की गई? देखिए अगर हम बात करें संविधान संशोधन की, जो सिक्सटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट, इससे एस सी एस टी दोनों के लिए एक नेशनल कमीशन की स्थापना की गई थी, ठीक है। बाद में क्या किया गया, एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाया गया और जो एट्टी नाइन्थ अमेंडमेंट था उससे एसटी कमीशन को एससी कमीशन से अलग कर दिया गया। तो ये इस तरह से दोनों कमीशन एग्जिस्टेंस में आए। अब उन्होंने अपने से पूछा है कि एससी एसटी दोनों की बात की है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Then moving on, next है, किस वर्ष सरकार ने एक संकल्प के माध्यम से अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए, ये सेम क्वेश्चन है, हाँ, अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए एक गैर संवैधानिक बहुसदस्यीय आयोग की स्थापना की। देखिए ये जो आयोग की स्थापना की 78 में की गई थी, बाद में जो मैं अमेंडमेंट की बात करूं बाद में अमेंडमेंट लाया गया था। तो आयोग आया था इन द ईयर 1978, तो करेक्ट आंसर वुड बी 1978। अगला जो उन्होंने दिया है हमें एनजीटी के बारे में उन्होंने कुछ स्टेटमेंट दिए हैं। अगेन प्लीज रिमेंबर, जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस में आपको एलिमिनेट करते आना चाहिए। तो हम इसमें देखते हैं क्या क्या हम एलिमिनेट कर सकते हैं। अब इन्होंने बोला है कि इसमें the right to healthy environment which is considered as the part of the right to life under article 21। हाँ ये सही है, एनजीटी का काम होता है राइट टू हेल्दी एनवायरनमेंट को प्रमोट करना, तो one would be the correct answer, one would be correct. Then provision for the grants of the raising the level of the administration in the scheduled areas for the welfare of the scheduled tribes under article 275(1)। देखिए ये गलत होगा, एनजीटी का कहीं से कहीं तक लेना देना नहीं है शेड्यूल्ड ट्राइब से या शेड्यूल्ड जो एरियाज होते हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन से, so that would be the wrong answer. Then corresponding to the powers and functions of the Gram Sabha as specified article 243A, Gram Sabha से भी इनका कोई डायरेक्टली लेना देना नहीं है, तो ये भी आंसर आपका गलत हो जाएगा। इसका मतलब है सिर्फ फर्स्ट सही हो सकता है, बाकी सब यहाँ पे गलत होंगे। तो इस हिसाब से हम देखें तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, option number A. Then moving on, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने पेपरलेस कार्यप्रणाली को अपनाने हेतु नेशनल ई विधान, ई विधान एप्लीकेशन को तैयार को लागू कर देश की प्रधान प्रथम राज्य विधानसभा बन गई है। तो इसका सही नेशनल ई विधान एप्लीकेशन एक एप्लीकेशन बनाया गया है जिससे कि जो हमारी असेंबलीज वगैरह होती हैं इनमें जो अभी पेपर का उपयोग होता है इस पेपर के उपयोग को हटा के हम पूरा सिस्टम को ऑनलाइन कर सकें, डिजिटल कर सकें, उसके लिए एक एप्लीकेशन बनाया गया है। सबसे पहली जो असेंबली बनी है वो नागालैंड बनी है, इसका करेक्ट आंसर होगा नागालैंड, ये आप याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Then moving on, world air quality report के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित देश है। देखिए सबसे पॉल्यूटेड जो कंट्री है इसमें बांग्लादेश है, और इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया के फिफ्थ रैंक है, हम भी काफ़ी पॉल्यूटेड हैं और पांचवें रैंक पर आते हैं पॉल्यूशन के कंटेक्स्ट में। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन, मतलब इसका ऑप्शन नंबर ए है, लेकिन इंडिया का भी आप याद रखना, इंडिया फिफ्थ पे है इसमें as per the current report.
देन देश के पहले chief of air defence staff general Bipin Rawat को हाल ही में मरणोपरांत किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए जो सीडीएस रावत जी थे इनको रिसेंट में दिया गया Padma Vibhushan. So correct answer would be Padma Vibhushan. अब जितने भी लोगों को पद्म विभूषण दिए गए हैं इनके आपको पता होना चाहिए, जिन लोगों को पद्म भूषण दिए गए हैं उनको भी देखना हो, जिनको पद्मश्री दिए गए उनमें से जो एमपी से बिलोंग करते हैं, रिमेंबर जो एमपी से बिलोंग करते हैं उन लोगों को आपको देख लेना है कि जो एमपी से बिलोंग करते हैं उनमें किस किस को पद्मश्री मिला हुआ है। देन मूविंग ऑन, किस राज्य सरकार ने पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के हिस्से के रूप में बाल बजट पेश किया? इसका सही आंसर है एमपी। एमपी ने रिसेंट में बाल बजट पेश किया था। एमपी का क्वेश्चन है, अच्छा है, याद रखना आप। देन नेक्स्ट, एयर इंडिया का नया चेयरमैन निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? देखो एयर इंडिया के बारे में आपको पता होगा, एयर इंडिया वैसे 42 में गवर्नमेंट, अ, 42, उम, मतलब इसको हम देखें तो पहले हुआ कर 42 में इसको, अ, जमशेदजी टाटा के टाइम पे बनाया गया था। उसके बाद में फिर गवर्नमेंट ने इसका अधिग्रहण कर लिया था, गवर्नमेंट की ओनरशिप में आ गई थी। गवर्नमेंट की ओनरशिप में आने के बाद में फिर बाद में अभी रिसेंट में इसको बेच दिया गया है और टाटा ग्रुप ने ही खरीदा है। अब इसमें अगर हम देखें टाटा ग्रुप के जो चेयरमैन हैं उनका नाम है एन चंद्रशेखरन, और जो एन चंद्रशेखरन हैं इन्होंने ही यही इसके चेयरमैन बनाए जाएंगे। तो एयर इंडिया के चेयरमैन कौन होगा? N Chandrasekaran. Then Katalin Novak को किस देश की पहला, पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित किया गया है? The correct answer for this is option number B, that is the Hungary. तो इसमें इनको हंगरी का बनाया गया है। Then moving on, Madhya Pradesh में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून के कारण होती है? देखिए अगर हम ओवरऑल इंडिया में ही बात करें ना तो अराउंड 80% रेनफॉल जो इंडिया में रिसीव होती है that comes from the, uh, south west monsoon. ठीक है, इंडिया की 80% रेनफॉल साउथ वेस्ट मानसून से ही होती है। ठीक है, और अगर हम 80% के बाद में बात करें 16% लगभग हमें मिलती है from the north east monsoon. लेकिन जो नॉर्थ ईस्ट मानसून से मिलती है, जो रिटर्निंग मानसून से मिलती है, वो आपको सिर्फ मिलती है in the, uh, in the states of Tamil Nadu, कुछ हद तक केरल, तो इन स्टेट्स में मिलती है। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे आप एमपी कोई एक्सेप्शन नहीं है, इसका मतलब है हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, that is the south west monsoon. ठीक है, then moving on, south west monsoon की वैसे दोनों ब्रांचेस से हमें इसकी रेनफॉल मिलती है, इसका मतलब वे ऑफ बंगाल से भी मिलती है और दूसरा अरेबियन सी ब्रांच से भी मिलती है। Next question is, Madhya Pradesh राज्य विविधता बोर्ड का गठन कब हुआ था? MP state biodiversity board was constituted on. इसका सीधा सीधा बोर्ड से क्वेश्चन हैं, जितनी भी बोर्ड हैं, पॉलिसीज हैं एमपी की, स्पेशली एमपी की, इनके आपको डेट अच्छे से याद रखना है। इसलिए भी याद रखना है कि आप, आपको, अम, यहाँ से सीधे क्वेश्चंस कई बार हो जाते हैं, तो इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पचमढ़ी किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए पचमढ़ी की अगर हम बात करें ना, ये तवा रिवर के बैंक पे स्थित है। तवा रिवर नर्मदा नदी की एक सहायक नदी है। तो तवा रिवर के बारे में आप वैसे भी याद रखना चाहिए, तवा डैम है, तवा डैम के अलावा वहाँ कितना इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है, ये सब चीज़ें हमें पता होना चाहिए। जामनी नदी का उद्गम स्थल क्या है? जामनी नदी सागर से उद्गम स्थल है। ये एक्चुअल में बेतवा की एक सहायक नदी है जो सागर से निकलती है।
देन मालवा के पठार का सबसे गर्म महीना कौन सा है? देखिए मालवा के पठार में बात करें या ओवरऑल एमपी में भी अगर हम बात करें, सबसे गर्म महीना होता है मई का। मई में ही सबसे ज़्यादा आपको गर्मी दिखाई देगी क्योंकि जून से कुछ हद तक मानसून आ जाते हैं तो एवरेज टेम्परेचर फॉल हो जाता है। तो सबसे गर्म महीना कौन सा होगा? मार्च। तो correct, I am sorry not March, मई। मई होगा इसका सबसे गर्म महीना। Then moving on, Madhya Pradesh में किस जिले में सर्वाधिक मैग्नीज पाया जाता है? देखिए एमपी में अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा मैग्नीज मिलता है बालाघाट में। यहाँ पे एक बहुत फेमस माइन है, इसका आपने नाम सुना होगा, तो फेमस माइन है उसका आपने नाम सुना होगा। यहाँ पे एक माइन है, इसको हम बोलते हैं भारबेली माइन। भारबेली यहाँ पे एक माइन है, ठीक है, जो मैग्नीज प्रोडक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा जानी जाती है। It is known for the manganese production. तो correct answer for this would be option number A, that is the Balaghat. Balaghat के अलावा छिंदवाड़ा में भी मिलता है, लेकिन बालाघाट में सबसे ज़्यादा रिजर्व्स मिलते हैं, तो बालाघाट आपको इसको याद रखना है। देन आगे चलते हैं, सीबीएम कोल बेड मीथेन कहाँ पाया जाता है? देखिए अगर हम एमपी में बात करें तो सीबीएम हमारे यहाँ एक ही जिले में मिलता है, वो है शहडोल। एक्चुअल में यहाँ पे जो सीबीएम मिलता है, कोल बेड मीथेन मिलता है, ऐसी जगह पे मिलता है जहाँ पे कोल का प्रोडक्शन होता है। यहाँ पे आपको सोहागपुर कोल फील्ड मिलेगी, ठीक है, जो सोहागपुर कोल फील्ड है वहाँ पे मैग्नीज के आपको सीबीएम के रिजर्व्स मिलते हैं, वहाँ पे आपको कोल बेड मीथेन के रिजर्व्स मिलते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, that is the Shahdol. Then moving on, निम्नलिखित में से किस रेलवे जोन द्वारा मध्य प्रदेश में परिवहन नहीं होता है? देखिए इसका यहाँ पर रिमेंबर हमें ये याद रखना है, परिवहन नहीं होता है, यहाँ पे हेडक्वार्टर्स की बात नहीं की गई है। तो एमपी में जो परिवहन नहीं होता है उसका सही आंसर होगा option number C, that is the उत्तरी रेलवे। देन मध्य प्रदेश के किस जिले में शामगढ़ सुबासरा परियोजना सिंचाई परियोजना है? ये जो शामगढ़ सुबासरा परियोजना है ये मंदसौर जिले में है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, बीसवीं पशुधन गणना की रिपोर्ट कब आई थी? देखिए ये जो रिपोर्ट थी ये 2019 में आई थी। 2019 में हमने देखा था इस सेंसस को, इसको लाइव स्टॉक सेंसस के नाम से भी जानते हैं, इसको जारी किया गया था, जिसमें डिटेल्स होती हैं कि हमारे यहाँ कितनी कैटल्स हैं, कितनी गाय हैं, कितनी भैंस, कितनी बकरी, इनकी पूरी गणना की जाती है। इसको हम बोलते हैं लाइव स्टॉक सेंसस। तो ये रिपोर्ट आई थी 2019 में। Then moving on, Madhya Pradesh के होशंगाबाद जिले में तवा नदी पर बनी तवा परियोजना से कितने हेक्टेयर भूमि सिंचित है? देखिए जो तवा प्रोजेक्ट है इसमें 3.333 लाख हेक्टेयर भूमि सिंचित है। साथ साथ में याद रखना है इससे 1000 में इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है, 1000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है। तो हेक्टेयर के टर्म्स में बात करें तो 3.3 लाख हेक्टेयर, और अगर हम in terms of hydel electricity बात करें तो 1000 मेगावाट 1000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन। सो ये इसका आपको दिखाई देता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोज वेटलैंड को रामसर साइट का स्टेटस कब दिया गया था, कब बनाया गया था? देखिए इसका सही आंसर होगा 2002 में। भोज, अब ऐसा आपको ये पता होना चाहिए रिसेंट में हमारे यहाँ चार ऐसी साइट्स हैं जिनको रामसर साइट का स्टेटस दिया गया है। जब रामसर साइट की हम बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ एडिशनल फैक्ट्स हैं दैट वी शुड नो. पहला, ये रामसर जो सिटी है it is in the Iran, it is located in the Iran. दूसरा, 1971 में यहाँ पे एक कन्वेंशन हुआ था, उसको हम रामसर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं, जो वेटलैंड प्रोटेक्शन से रिलेटेड है।
1975 में ये कन्वेंशन फोर्स में आया है, मतलब कि लागू किया गया है, और 1982 में इंडिया ने इसको अडॉप्ट किया था। तो ये तीन ईयर्स है रामसर के बारे में जो आपको पता होना चाहिए। देन वी शुड नो कि इंडिया में कौन-कौन सी रामसर साइट्स हैं। अब सभी साइट्स अगर आप याद ना भी कर पाओ, वैसे तो आपके लिए रिकमेंडेड है कि आप सभी साइट्स को याद करो, अगर नहीं भी कर पाते हैं तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, रिसेंट में चार ऐसी साइट्स हैं रामसर साइट का स्टेटस इनको दिया गया है। चार ऐसी साइट्स हैं, इसमें से दो गुजरात में हैं और दो हरियाणा में हैं। अब ये कौन सी साइट्स हैं इनके नाम आप खुद ही देखना, ठीक है। ये जो करंट में इनको स्टेटस दिया गया है, ये करंट का क्वेश्चन भी है। देन मूविंग ऑन, राज्य की विधानसभा के सत्रावसान के आदेश किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा गवर्नर, ठीक है। कोई भी विधानसभा होगा उसको स्टार्टिंग करने और उसको खत्म करने के जो आदेश हैं that are given by the governor. तो इसमें हम क्या देखेंगे, इसका आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? गवर्नर के द्वारा। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। मध्य प्रदेश में कौन सा संस्थान वानिकी संदेश और वन धन नामक पत्रिका का प्रकाशन करता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो राज्य वन वन अनुसंधान केंद्र जबलपुर है, that is publishing this magazine. तो ये इस मैगजीन को पब्लिश करता है। Then moving on, Pandit Krishna Rai किस घराने से थे? एक्चुअल में ये कृष्ण राय नहीं है, कृष्ण राव होगा, ठीक है। ये जो कृष्ण राव थे ये ग्वालियर घराने से थे, फेमस म्यूजिशियन थे एमपी के। इनके बारे में जनरली भी एमपी में हम पढ़ते हैं जो पर्सनैलिटीज हैं उनमें। देन शंकर राव, कृष्ण राव, इनके बारे में हमने जनरली पढ़ा हुआ है। देन मूविंग ऑन, कौन से अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित नहीं किया जा सकता है? देखिए अगर हम बात करें आर्टिकल 20 एंड 21 की, जो आर्टिकल 20 है and article 21 right to life है, इन दोनों को at the time of national emergency suspend नहीं किया जाएगा। ये प्रोविजन स्पेशली लाया गया था फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में, जो चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम आया था उसमें इस चीज़ को लाया गया था। उसके पहले ऐसा कोई प्रोविजन नहीं हुआ करता था। इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Then moving on, निम्नलिखित में से कौन सी योजना महिलाओं के लिए है? यहाँ पे ए और बी दोनों महिलाओं के लिए है। स्वाधार गृह योजना भी और महिला समृद्धि योजना दोनों महिलाओं के लिए होती हैं। देन किस मूल्य पर दीनदयाल अंत्योदय रसोई योजना के तहत गरीबों को पूर्ण पोषक भोजन प्रदान किया गया? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच रुपए। ये एक रसोई चालू की गई थी ग्वालियर से, इसकी स्टार्टिंग की गई थी इन द ईयर 2017, जिसमें जो गरीब लोग हैं उनको पाँच रुपए में खाने दिया जाएगा भरपेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Then moving on, निम्नलिखित में से कहाँ पर सीमेंट फैक्ट्री स्थापित है? अब हम हमारे सामने चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनको ध्यान से देखें। बानमोर मुरैना में, यहाँ पे सीमेंट फैक्ट्री है। महियर, ये भी मुरैना में, यहाँ पे भी सीमेंट फैक्ट्री है। अब देखिए ये हो सकता है कि आपको इसके बाद में ये नया गांव के बारे में कोई जानकारी ना हो, इवन इफ आपको जानकारी ना हो, लेकिन आपको हमें समझ, ये तो मैं पता है कि यहाँ पे भी और यहाँ पे भी है, इसका मतलब ए और बी दोनों होना चाहिए। और ए और बी दोनों किसमें हो सकते हैं? सिर्फ डी में। तो इसका करेक्ट आंसर डी ही हो सकता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए मूविंग ऑन, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का भूभाग सबसे कम है? देखिए अगर हम भूभाग की बात करें इन कंटेक्स्ट, अब यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पे जो साउथ अफ्रीका दे दिया, इट्स नॉट अफ्रीका, ये अमेरिका है। ये थोड़ा सा लिखने में मतलब प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है पेपर में, तो it's South America not Africa, English में सही ऑप्शन है वैसे। तो अगर इसकी हम बात करें सबसे कम भूभाग किसका है, तो जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है इन टर्म्स ऑफ एरिया इन चारों में सबसे कम वही है, तो correct answer would be Australia. Then निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का सबसे पुराना चिकित्सा विद्यालय कहाँ है? देखो अगर हम एमपी की बात करें सबसे ओल्ड मेडिकल कॉलेज, तो वो ग्वालियर का मेडिकल कॉलेज है, गजराज के नाम से जो है आपको दिखाई देता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। एसएसएलवी के पूर्ण रूप को लिखिए। देखिए एसएसएलवी जैसे हमारा पीएसएलवी है, जीएसएलवी है, ऐसी रिसेंट में इसरो ने एसएसएलवी बनाया है। एसएसएलवी का फुल फॉर्म होता है स्मॉल सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा small satellite launching vehicle. Then moving on, lunar exploration mission. Lunar का मतलब होता है जो हम चंद्रमा के लिए करते हैं उसको हम लूनर बोलते हैं। तो जो लूपेक्स के नाम से जो मिशन लॉन्च करने वाले हैं कौन कौन सी एजेंसीज के बीच में होगा? ये एक्चुअल में देखा जाए तो भारत की इसरो और जापान की जैक्सा, इसरो और जैक्सा का एक मिशन होगा 2021 में, इसके लिए दोनों के बीच में सहमति बनी थी। तो ये जो मिशन है लूपेक्स का, ये दोनों के बीच में होने वाला है। देन मूविंग ऑन, अगला क्वेश्चन, शुष्क शुष्क हवा में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, हम सब जानते हैं नाइट्रोजन हवा में कितना होता है, 78% होता है। Correct answer would be 78%। Then moving on, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी कहाँ, जिस इसको वैसे पूरा हो सकता है आपको लिख के नाम मिले, सिर्फ नीरी के नाम से ही मिलेगा, ये पूरा इसका नाम जनरली नहीं मिलता, सिर्फ नीरी लिखा रहता है। ये जो नीरी है it is located in the Nagpur, तो सही आंसर इसका हो जाएगा नागपुर। जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं या दूसरे इंस्टीट्यूशंस हैं, इनके हेडक्वार्टर वी शुड नो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते रहे। देन मूविंग ऑन, अगला क्वेश्चन है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान है। अब जितने भी इंडाइसेस हैं इनकी रैंकिंग हमें वैसे ही पता होना चाहिए, जितने भी इंडाइसेस पब्लिश हुए हैं, चाहे वो एचडीआई हो, चाहे हंगर इंडेक्स हो, इनोवेशन इंडेक्स हो, इनकी इंडाइसेस की रैंकिंग हमें पता होनी चाहिए। रैंकिंग को अच्छे से कर लेना, कोई एक आध क्वेश्चन तो यहाँ से होता ही है। इसका सही आंसर होता है option number B. Then food fortification का संबंध है। देखिए फूड फोर्टिफिकेशन का मतलब होता है कि जब हम किसी फूड में या किसी न्यू किसी खाने वाले जो भी आइटम्स होते हैं, एडिबल आइटम्स, उनमें किसी न्यूट्रिएंट की मात्रा को बढ़ा देते हैं। मैं एग्जांपल देता हूं आपको। जनरली जो राइस होते हैं, राइस में हमें देखने को मिलता है विटामिन ए की कमी पाई जाती है। जो नॉर्मल राइस है इसमें क्या कम होगा, तो विटामिन ए की डेफिशिएंसी होती है। तो जहाँ पे विटामिन ज़्यादा राइस कंजम्पशन होता है वहाँ पर विटामिन ए की डेफिशिएंसी भी आपको दिखाई दे सकती है अगर अदर सोर्सेज से ना मिल रहा हो। अब राइस में विटामिन ए की कमी को पूरा करने के लिए इसकी एक वैरायटी को डेवलप किया गया, इसका नाम है गोल्डन राइस।
ये जो गोल्डन राइस है इसका फायदा ये है कि इसमें हमने एक ऐसा एलिमेंट डाल दिया बीटा कैरोटीन जो विटामिन ए को प्रोड्यूस करेगा। इसका मतलब है कि इस वाले राइस में विटामिन ए भी होगा। तो जो नॉर्मल राइस का प्रॉब्लम था उसमें विटामिन ए नहीं था, और इसमें हम देखें तो विटामिन ए है। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ? ये हुआ फूड फोर्टिफिकेशन का। ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो जनरली किसी पर्टिकुलर फूड में नहीं पाए जाते उनको सप्लीमेंट्री तौर पर उसमें प्रोवाइड करना, वो होता है फूड फोर्टिफिकेशन। ये ज़रूरी भी है, और इसलिए भी ज़रूरी है जिससे कि हम न्यूट्रिशन को काउंटर कर सकें। अगर हम रिसेंट ईयर्स में बात करें तो अभी जो फिफ्टीन अगस्त की प्राइम मिनिस्टर की स्पीच होती है, उस स्पीच में प्राइम मिनिस्टर ने बोला था कि बाय द ईयर 2024 हम क्या करने वाले हैं, तो हमारा जो मिड डे मील कार्यक्रम है या जो पीडीएस है उसमें हम फूड फोर्टिफाइड जो फूड है उसको हम देने वाले हैं। तो उसमें फूड फोर्टिफिकेशन वाले जो फूड्स होंगे वो मिलना चालू हो जाएंगे। अब आपके लिए एक और होमवर्क है। होमवर्क इज कि जो मिड डे मील है उसका नाम बदल के रिसेंट में क्या कर दिया गया, उसका नाम चेंज किया गया रिसेंट में, क्या नया नाम रखा गया वो आपको देखना है। देन मूविंग ऑन, यहाँ पे उन्होंने पूछा है कि माइक्रोसॉफ्ट होलोलेंस क्या है। देखो माइक्रोसॉफ्ट होलोलेंस की बात करें तो ये प्रोजेक्टर नहीं है, ये स्मार्ट स्मार्ट क्लास नहीं है, बाकी इसके अलावा सबके रूप में काम करेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा one two four five, that is the option number C. Then moving on, ASCII क्या है? देखो आस्की को आपने सुना होगा, जब हम कंप्यूटर पढ़ते हैं तो वहाँ पे इसका नाम आपको जनरली पढ़ने को मिलता है, ठीक है। ये इसका ऑप्शन, इसका फुल फॉर्म होता है American standard code for the information interchange, ये बस फुल फॉर्म है आस्की का, that you should know. Then moving on, hyperduplex का संचार में हाइपरडुप्लेक्स का मतलब क्या होता है? देखिए हाइपरडुप्लेक्स का मतलब होता है कि दोनों पार्टी एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं but not at the same time, एक एक ही समय पर दोनों एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर सकती, that is the hyperduplex. Then email address का में पहले वाले नाम को क्या कहते हैं? देखिए ईमेल एड्रेस में जो पहला वाला नाम होता है उसको हम बोलते हैं यूजर नेम, और दूसरा होता है होता है डोमेन। तो इसका पहला उन्होंने अपने से पूछा तो सही आंसर हो जाएगा option number B, that is the user name. Then अगला है in which article the provision of the ineligibility of a person to be included in the electoral roll on the basis of the religion, race, caste और सेक्स इज गिवन। इसका मतलब आसान सी भाषा में है कि किसी को धर्म, जाति, वंश, मूल के आधार पर इलेक्टर रोल में इनएलिजिबल नहीं किया जाएगा, मतलब इस आधार पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। ये प्रोविजन कौन से आर्टिकल में है? देखिए ये प्रोविजन दिया गया इन द आर्टिकल नंबर 325, उसमें बोला गया कि इस आधार पर किसी को वंचित नहीं किया जाएगा। Then moving on, test cricket में कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़कर 28 गेंदों पर अर्धशतक बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? इसका सही आंसर ऋषभ पंत। ऋषभ पंत ने रिसेंट में तीस बॉलों, अट्ठाईस बॉलों पर इस शतक बना के रिकॉर्ड बनाया था, ठीक है। देन मूविंग ऑन, किस राज्य ने मिशन इंद्रधनुष में पहला स्थान हासिल किया है? देखिए मिशन इंद्रधनुष को लॉन्च किया गया था फॉर द यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन। हमारे यहाँ कई सारे ऐसे डिसीजेस थे जिनको काउंटर करने के लिए, चाहे वो हेपेटाइटिस हो, टेटनेस हो, टीबी हो, इन सबको काउंटर करने के लिए हमने क्या किया था, मिशन इंद्रधनुष को लॉन्च किया था। इसमें देखा जाए तो रिसेंट में ओडिशा की पहली रैंक आई है और ओडिशा ने इसमें सबसे अच्छा काम किया है, तो सही आंसर हो जाएगा ओडिशा। देन मूविंग ऑन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, यहाँ पर हमें कुछ स्टेट्स के नाम दिए गए हैं और हमें ये देखना है इसमें से कौन सा सही सुमेलित है और कौन सा नहीं। अब देखो इसमें अगर आपने बताओ तो जिब्राल्टर स्पेन और मोरक्को के बीच में है। स्टेट ऑफ कर्च की अगर हम बात करें तो ये आपने रूस और यूक्रेन के बीच में देख सकते हो। देन ओट्रांटो की अगर हम बात करें तो ये इटली और अल्बानिया के बीच में आपको मिल जाएगी। लेकिन जो तीसरी है बोनिया फासियो, ये उत्तर अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में नहीं है। तो ये आपका यहाँ पर रॉन्ग आंसर हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारे लिए आंसर हो जाएगा। देन ऊधम सिंह नगर जिला कहाँ पे स्थित है? देखो इसका आपने नाम वैसे भी न्यूज़पेपर्स में पढ़ते रहते हो, ये उत्तराखंड जिले में, उत्तराखंड राज्य में है, तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देन निम्नलिखित में से हाँ ये माल्टा अवस्थित है, माल्टा मेडिटेरेनियन सी में है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। खैबर से जुड़े कौन से देश हैं? खैबर दर्रे का आपने नाम सुना होगा, एंशियंट टाइम में या मिडावल टाइम में जितने भी इन्वेडर्स होते थे फ्रॉम द वेस्टर्न साइड, ये खैबर दर्रे को पार करके ही आते थे। तो खैबर दर्रा कहाँ पे है? ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सीमा पे है, तो ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में हो जाता है। देन निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है? अब यहाँ पे हमें ट्रू स्टेटमेंट देखना है। पहला, ब्रह्म समाज के आंदोलन में एकेश्वरवाद पर बल दिया गया, ये पहला ही स्टेटमेंट सही हो जाता है। अगर हम राजा राममोहन रॉय की बात करें, राजा मोहन रॉय ने सबसे ज़्यादा फोकस किया, उनका जो मानना था वो मोनोथीज्म में बिलीव करते थे, एकेश्वरवाद में बिलीव करते थे, मूर्ति पूजा का विरोध किया इन्होंने, इनके जो प्रिंसिपल्स थे उसके हिसाब से। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, पहला ही हमें सही दिखाई देता है, बाकी आप दूसरे भी पढ़ लो तो आपको दिख जाएंगे कि ये गलत है, बाकी पहले ही हमारा सही हो जाता है। देन मूविंग ऑन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? हाँ, इसको देख लेते हैं। अब यहाँ पे अगेन जो पहला वाला क्वेश्चन है, पहला वाला आंसर है वही सही हो जाता है। जो दयानंद सरस्वती थे, इन्होंने मूर्ति पूजा की निंदा की। इवन दयानंद सरस्वती और राजा राममोहन रॉय, इन दोनों लोगों ने मूर्ति पूजा की निंदा की। ये दोनों ऐसे लोग थे, इन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध किया। तो यहाँ पहला ही वाला जो स्टेटमेंट हम देखते हैं ये यहाँ पे सही हो जाता है, तो ये हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट, भारत में मंत्रिमंडल मिशन का आगमन किस तिथि को हुआ? ये कैबिनेट मिशन की एग्जैक्ट डेट उन्होंने पूछ ली है कि किस डेट को ये भारत में पहुंचा था, तो सीधी डेट आपको पता होना चाहिए, 23-24 मार्च दो उन्नीस सौ छियालीस को पहुंचा था। अगला हमारे सामने कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। चाणक्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त या कौटिल्य था, ये सही है। चंद्रगुप्त ने नंदवासक, नंद शासक धनानंद को हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, ये भी सही है। चंद्रगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था, ये भी सही है। इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, किस स्थान पर रोम बस्ती मिली है? देखो ये जो रोम बस्ती मिली है ये मिली अरिकामेडु पे, ये सिंपली आपको हिस्ट्री के उसमें मिल जाएगा। देन औरंगजेब, औरंगजेब के शासनकाल में सिखों के गुरु कौन थे? देखिए औरंगजेब के टाइम पे जब औरंगजेब का शासन स्टार्ट हुआ, उसके, उसके टाइम पे जो सिखों के गुरु थे वो थे गुरु अमरदास। उसके बाद में बनाए गए थे गुरु गोविंद सिंह, गुरु अमरदास के बाद में। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, गुरु अमरदास। नेक्स्ट, भारत के किस सुल्तान को किस सुल्तान भारत के किस क्षेत्र में सुल्तान जैनुल आबिदीन का शासन था? इसका सही आंसर है कश्मीर। एक्चुअल में इसको कश्मीर का अकबर भी बोलते हैं। काफ़ी टॉलरेंट पॉलिसीज के नाम के कारण इसको जाना जाता था। इसका जो शासन था वो कश्मीर वाले क्षेत्र में था, तो इसका सही आंसर कश्मीर हो जाता है। कश्मीर का अकबर भी इसको कहा जाता है। ओपन मार्केट ऑपरेशन किस नीति का अंग है? देखिए ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होते हैं? ओपन मार्केट ऑपरेशंस आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा होते हैं, जिसमें आरबीआई मार्केट में जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है उनकी सेल एंड परचेस करता है मनी सप्लाई को कम या ज़्यादा करने के लिए, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन. तो ओपन मार्केट ऑपरेशंस आसान सी भाषा में आरबीआई द्वारा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदना या बेचना है, जिससे कि मार्केट में मनी सप्लाई को बैलेंस किया जा सके। ये किस नीति का हिस्सा होंगे? इसको हम आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी का हिस्सा मानते हैं। क्रेडिट पॉलिसी को ही मॉनेटरी पॉलिसी बोलते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Then moving on, budget 2021 के दौरान भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन थे? के सुब्रमण्यम हमारे आर्थिक सलाहकार हैं, तो इसका ये सही आंसर हो जाता है। बेगार को, बेगार मतलब होता है फोर्स्ड लेबर, इसको निषिद्ध तथा स्त्रियों के क्रय विक्रय पर रोक कौन सा मौलिक अधिकार लगाता है? सीधा सीधा फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन है। इसका सही आंसर हो जाएगा शोषण के विरुद्ध अधिकार, किसी भी तरह से एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो सकता, तो ये उसके लिए लगाता है। देन चौबीसवां संविधान संशोधन अत्यंत प्रसिद्ध है क्योंकि अब देखिए जो ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाया गया था ये एक्चुअल में 1967 के गोलकनाथ केस के रिस्पॉन्स में लाया गया था। गोलकनाथ केस का जो जजमेंट था उसको रिवर्स करने के लिए इसको लाया गया था। जब ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट लाया गया तो उसी का रिव्यू हुआ केशवानंद भारती में, ठीक है। तो ये अपने आप में जुड़े हुए हैं, तो इसको अगर हम देखें तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देन भारत में चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा वीवीपैट का वीवीपैट का सही पूर्ण रूप है? We have to tell the full form of the VVPAT. देखो उसका फुल फॉर्म होता है voter verifiable paper audit trail, ये इसका सही आंसर हो जाता है। देन जब कोई पदाधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्य का निर्वहन नहीं करता है तो उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों द्वारा लेख जारी किया जाता है। देखिए इसमें उन्होंने अपने सबसे पूछा है कि जब कोई पदाधिकारी आ, अपना काम नहीं करता है तो इसमें वो परमादेश जारी कर सकते हैं, उसको मैंडेमस भी बोलते हैं, जो रिट जारी की जा सकती है। अब रिट जारी करने का जो अधिकार है सुप्रीम कोर्ट का है आर्टिकल 32 में। अगर हम हाई कोर्ट की बात करें तो ये है इन द आर्टिकल 226। सो ये इसके रिट्स के आर्टिकल्स भी हैं। देन मूविंग ऑन, भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है। अब देखिए उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में अगर हम बात करें तो इसका जो निर्वाचन होता है वो किया जाता है संसद के सदस्यों द्वारा। इसमें दोनों सदन के लोग शामिल होते हैं, राज्यसभा के भी और लोकसभा के भी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा सतत विकास हेतु अपनाए गए संकल्पों में 15 वर्ष के, देखिए जो 2015 में एसडीजी आए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, इसमें 17 टारगेट्स थे, 17 इसके टारगेट्स थे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Then moving on, पाई दिवस कब मनाया जाता है? पाई डे। देखिए पाई डे मनाया जाता है in the on fourteen of March. ये सीधा सीधा डे से क्वेश्चन है, चौदह मार्च को इसको मनाया जाता है। देन आगे चलते हैं, केंद्र सरकार ने मध्य प्रदेश से संबंधित किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम से दो सौ रुपए का स्मारक जारी किया था? देखिए रिसेंट में इन्होंने तात्या टोपे के नाम पे दो सौ दो सौ रुपये का एक स्मारक जारी किया था, दो सौ रुपये का सिक्का जारी किया था, तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। देन 1930 का टूरिया जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व किया था, ये दुर्गा शंकर मेहता ने किया था, इनका नाम आपने सुना होगा एमपी की हिस्ट्री में। देन आगे चलते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय की द्वितीय राजधानी क्या थी? चंद्रगुप्त द्वितीय का आपने नाम सुना होगा, इनके दरबार में नवरत्न भी हुआ करते थे, कालिदास भी उसमें से एक थे, ब्राह्मीर में उसमें से एक थे, शंकु उसमें से एक थे। तो ये जो इनकी जो दूसरी राजधानी थी वो उज्जैनी थी, ठीक है, उज्जैन के राजा के रूप में भी इनको हम जानते हैं, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से। लोक कवि घाघ किस मुगल बादशाह के समकालीन थे? जो लोक कवि घाघ थे अकबर के समकालीन थे, अकबर के टाइम पे लगभग ये हुआ करते थे, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। मध्य प्रदेश में बोली जाने वाली मालवी का मूल स्थान है। देखिए जो मालवी बोली जो है मूलतः ये राजस्थान से बिलोंग करती है, एमपी के उज्जैन, इंदौर, ये वाला जो रीजन है यहाँ पे बोली आपको दिखाई देगी, ठीक है। देन उस्ताद चंडी देवी का मेला कहाँ लगता है? चंडी देवी का मेला सीधी जिले में लगता है। देन उस्ताद हाफिज अली खां का संबंध किस वाद्य से है? देखिए उस्ताद हाफिज अली खां ये सरोद वादक थे, सरोद बजाते थे, तो सरोद से है इनका संबंध। जैन तीर्थ यात्रा केंद्र चूलगिरी मध्य प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? देखिए ये जो जो स्थान है ये बड़वानी जिले में स्थित है, मध्य प्रदेश के बड़वानी में ये स्थित है। देन मूविंग ऑन, पर्यटन स्थल जटाशंकर गुफा कहाँ पर स्थित है? जो जटाशंकर गुफाएं हैं ये पचमढ़ी में स्थित हैं, पचमढ़ी में आएंगे अनूपपुर जिले में, सी। देन त्रिभुवन नारायण मंदिर चित्तौड़ का, वित्तौड़ नहीं है, चित्तौड़ का निर्माण किसने करवाया था? ठीक है, त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण करवाया था राजा भोज ने। जब इन्होंने चित्तौड़ को जीता तो उसके बाद में वहाँ पे ये मंदिर का निर्माण इन्होंने करवाया था, तो सी इसका आंसर हो जाता है। देन मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2008 में स्थापित टंट्या भील पुरस्कार की राशि कितनी रखी गई है? इसकी राशि जो है ये एक लाख रुपए है, तो करेक्ट आंसर है जो ऑप्शन नंबर बी। देन आणविक संरचना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अब अगेन ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पर उन्होंने अगर हम आ, किसी भी न्यूक्लियस के अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो आपको क्या दिखाई देता है कि ये न्यूक्लियस जो होता है इसमें होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इसके आसपास आपको दिखाई देते हैं ऑर्बिट्स, और ये जो ऑर्बिट्स होते हैं इनमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो इसमें हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन जैसे मान लो इनमें चक्कर लगा रहे हैं तो ई है, और बीच में न्यूक्लियस में कौन होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो इसमें उन्होंने यही पूछा हुआ है। ऑप्शन नंबर सी में क्लियरली हमें दिख रहा है कि प्रोटॉन और neutron are in the nucleus and the electrons revolve around the nucleus. तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option number C. Then next, चंद्रमा पर मानव का वजन पृथ्वी की तुलना में एक बटा छह रह जाता है, ठीक है। चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है, ये दोनों स्टेटमेंट सही है। क्यों सही है? देखिए अगर हम बात करें चंद्रमा की या मून की, तो वहां पे जो जी की वैल्यू होती है वो वन बाय सिक्स होती है। इसीलिए याद रखना चंद्रमा पर जाने के बाद में हमारा जो वजन होगा वो वन बाय सिक्स रह जाएगा।
मास में कभी कोई चेंज नहीं होता है, लेकिन वेट जो होता है ना वो एम जी से चलता है, वेट इक्वल टू एम जी होता है। इसका मतलब है अगर जी की वैल्यू चेंज होगी तो हमारा वेट भी चेंज हो जाएगा। इसलिए बोला जाता है कि चंद्रमा पे हमारा जो वजन है कितना रह जाएगा, वन बाय सिक्स। क्यों? क्योंकि वहां पे जो गुरुत्वाकर्षण है, ग्रेविटी है, उसकी value is one by six. Then moving on, केसर पौधे की किस भाग से प्राप्त होता है? देखिए केसर पौधे के स्टिग्मा या जो वर्तिकाग्र होता है उससे मिलता है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेनोडर्मा रोग किस कमी से होता है? फ्रेनोडर्मा डिसीज होता है विटामिन ए की डेफिशिएंसी से, तो ऑप्शन नंबर बीस का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय पोषण के उद्देश्य हैं? अब यहाँ पे जो नेशनल न्यूट्रिशन मिशन आया था 2018 में, उसके उद्देश्य हमसे पूछे गए हैं। गर्भवती महिलाओं तथा स्तनपान कराने वाली माताओं में कुपोषण संबंधी जागरूकता उत्पन्न करना, ये इसका सही होगा। छोटे बच्चों, किशोरी तथा महिलाओं में रक्ताल्पता की कमी को घटाना, ये भी सही होगा। बाजरा तथा मोटा अनाज तथा अपरिष्कृत अपरिष्कृत चावल के उपभोग को बढ़ाना, ये गलत हो जाएगा क्योंकि उपभोग को बढ़ाना किसी प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव नहीं होता है। मुर्गी के अंडों के उपभोग को बढ़ाना, ये भी नहीं होगा। इसका मतलब है one and two would be the right option, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। देन अटल टनल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए अटल टनल को अगर हम बात करें, इसमें हमें कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, देखते हैं इनमें से कौन कौन सा सही है। पहला, इसका निर्माण सीमा सड़क संगठन द्वारा किया गया है, यस बी आर ओ द्वारा इसको बनाया गया है। यह मनाली और लाहौल स्पीति घाटी को जोड़ती है, ये भी सही है। ये पीर पंजाल रेंज में, ये भी सही है। पहले इसको पीर पंजाल टनल के नाम से भी जाना जाता था। यह भारत के लिए सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ये भी सही है। इसका मतलब है कि चारों इसके सही हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देन मूविंग ऑन, हमारे सामने कुछ सूचियां दी गई हैं, इनको हमें सम्मिलित करना है। देखो ये सूची वाले क्वेश्चंस में फायदा होता है कि अगर आपको कुछ भी पता है तो रिमेनिंग आप निकाल सकते हो। जैसे कि हम गारो का जानते हैं, मोस्टली आप लोग जानते होंगे गारो कहाँ पे है, ये मेघालय में है। गारो खासी जयंतिया का आपने नाम सुना होगा। और दूसरा अगर यहाँ पे जैसे मान लो, अब मैं थोड़ी देर के हम समझ लेते हैं कि अगर आपको दूसरी चीज़ नहीं भी आ रही है तो हम ये तो समझते हैं कि जो मलाई है, ऐसे जो नाम होते हैं अन्ना मलाई, नल्ला मलाई, आपको कहाँ मिलते हैं? साउथ में। इसका मतलब है कोली मलाई आपको कहाँ मिलेगा? तमिलनाडु में। तो हमने क्या देख लिया, हमें दो चीज़ें पता चल गई, सी का टू होना चाहिए और ए का फर्स्ट होना चाहिए। बाकी मान लेते हैं हमें नहीं पता है। अब हम इसमें देखते हैं कि ए का फर्स्ट और सी का टू कौन से ऑप्शन में है। यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन है, that is the option number A, जिसमें ए का फर्स्ट और सी का टू है। तो बाकी दो अगर हमें ना भी बताऊं तो we can tick the correct answer. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। देन 90 प्रायद्वीपीय भारत की सभी प्रमुख नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, परंतु नर्मदा, ताप्ती, तापी नदियां अरब सागर में मिलती हैं, ये सही है। नर्मदा और तापी नदी विभ्रंश घाटी से होकर घाटी से होकर बहती हैं। देखिए नर्मदा और ताप्ती दोनों अरेबियन सी में जाती हैं और इसका कारण है दोनों का रिफ्ट वैली में फ्लो करना। तो यहाँ पर देखा जाए तो ए और आर दोनों सही हो जाते हैं और ए और ए आर का सही एक्सप्लेनेशन भी है, तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा।
देन मूविंग ऑन, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है, ये ठीक है, ये सही है। उसमें जैव तत्व प्रचुर मात्रा में होते हैं। जो ब्लैक सॉइल होती है उसमें ह्यूमस नहीं होता है, तो इसका मतलब ये आर इसका गलत हो जाएगा और आर गलत हो जाएगा, तो इसमें सिर्फ ए सही है और आर गलत है। देन मूविंग ऑन, ऑबिटा जिसे सैटेलाइट टेलीविजन के प्रथम राष्ट्रीय नेटवर्क के रूप में जाना जाता है, इट वॉज डेवलप्ड बाय, देखिए ये जो डेवलप किया गया था it was developed by the USSR, Soviet Union द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। FDDI fibre distributed data interface किसका पार्ट होता है? It is the part of ring topology. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व रोबोट ओलंपियाड अभी हाल में कहाँ, अभी हाल ही रद्द किया गया, कहाँ होने वाला था? देखिए ये होने वाला था मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल कहाँ पे है? कनाडा में है। मॉन्ट्रियल को हम एक चीज़ के लिए और जानते हैं, Montreal is known for the Montreal protocol. और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ओजोन से, ओजोन लेयर के प्रोटेक्शन से संबंधित है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। और इसी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का रिसेंट में एक अमेंडमेंट आया था किगाली एग्रीमेंट के नाम से, ठीक है। तो आपको ये अभी जो रोबोट ओलंपियाड है ये मॉन्ट्रियल में होने वाला था, लेकिन बाद में इसको रद्द कर दिया गया था। रसनवा पर्व मध्य प्रदेश की कौन सी जनजाति द्वारा मनाया जाता है? इसका सही आंसर है बैगा। जो बैगा ट्राइब है ये रसनवा पर्व को मनाते हैं। Then moving on, Bhagwat Rawat किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध हैं? भागवत रावत एक कवि थे, एक कविता के लिए इनको जाना जाता था, तो कवि इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, हाँ, the Reserve Bank of India acts as the central bank of the bankers, this would imply which of the following. जो आरबीआई है बैंकर्स ऑफ द बैंक के रूप में काम करता है, इसका मतलब क्या है? इसमें आप अपने पास हम तीन स्टेटमेंट है, इनको हम देखते हैं। Other banks retain their deposits with the RBI, ठीक है, ये सही है, उनको अपने डिपॉजिट्स आरबीआई के पास में रखने होते हैं। दूसरा, RBI gives funds to the commercial banks in times of need, बिल्कुल in times of need RBI इनको बोरो करता है, इसलिए वो बैंकर्स ऑफ द बैंक होता है। RBI advises commercial banks on the monetary matters. देखिए आरबीआई काम इनको एडवाइज करना नहीं होता है, आरबीआई का काम होता है मॉनेटरी पॉलिसी का फॉर्मुलेशन जो पूरी इकोनॉमी के लिए बनाई जाती है। आरबीआई को इनका एडवाइजर नहीं है। टाइम टाइम पर वो अपने डायरेक्टिव्स जारी करते हैं, अपनी रिपोर्ट्स को पब्लिश करते हैं, उनका काम इनको एडवाइज करना तो नहीं है। तो इसका मतलब है थर्ड इसका गलत हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो थर्ड आंसर, correct answer would be option number 1 and 2, that is the option number B. Then moving on, निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। भारत के प्रथम ईपीजेड की स्थापना 1965 में हुई थी, ये सही है। जो हमारा पहला एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन था ये 1965 में कांदला गुजरात में बनाया गया था। भारत के एसईजेड नीति वर्ष दो हज़ार, 2000 में बनाई गई, ये भी सही है। कृषि नीति क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए दो हज़ार एक दो में ईजेड की स्थापना की गई, ये भी सही है। इसके बाद में ये तीनों तो सही हो गए। चौथा उन्होंने बोला है कि जो हमारा E P, E P I P परियोजना लागत में केंद्र और राज्य की लागत 25:75 है। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हो, इसको गलत कर सकते हो। तो कि हमेशा याद रखना, कोई भी सेंटर की प्रोजेक्ट होता है तो आपने देखा होगा कि जनरली जो हिस्सेदारी होती है इस तरह से होती है।
75% सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है और 25% स्टेट गवर्नमेंट की होती है। यहाँ अगर आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो उल्टा दिया हुआ है, 25 उन्होंने दिया है केंद्र का और 75 दिया है स्टेट्स का। नॉर्मली आप ये मान सकते हो ये गलत ही होता है क्योंकि हमेशा केंद्र की हिस्सेदारी ज़्यादा होती है। उसका कारण भी होता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट है they have more revenue resources, जो बड़े बड़े रेवेन्यू रिसोर्सेज हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स, तो उस वजह से सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी भी ज़्यादा हो जाती है कि खर्च ज़्यादा करे। तो यहाँ हम देखते हैं कि हमें कुछ उल्टा दिखाई देता है तो फोर्थ यहाँ पे गलत हो जाएगा। इसका मतलब one two three should be the right, ठीक है, फोर्थ इसका गलत हो जाएगा, तो ये हमारा सही ऑप्शन होगा। देन मूविंग ऑन, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य भूमि विकास बैंक द्वारा किया जाता है? देखिए जो लैंड डेवलपमेंट बैंक है इनको बनाया गया था प्री इंडिपेंडेंस एरा में। इनका ऑब्जेक्टिव था जो फार्मर्स हैं इनको लॉन्ग टर्म लोन प्रोवाइड करना, लॉन्ग टर्म लोन या दीर्घकालीन ऋण देने के लिए इनको बनाया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। रोबोटिक्स के अंतर्राष्ट्रीय महासंघ का मुख्यालय कहाँ है? देखिए जो रोबोटिक्स का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय ये फ्रैंकफर्ट में है, और फ्रैंकफर्ट कहाँ आता है? ये जर्मनी में है। तो ये थे आपके FLT के questions. That's all for today.